हेलो दोस्तों, तो आप सभी को ssc stenographer 2022 के रिजल्ट का बहुत बेसब्री से इंतज़ार है। रिजल्ट भी जो है आज कल में आने वाला है, आज भी आ सकता है, संभावना है कि रिजल्ट आज आ जाए, ठीक है, या कल, तो कभी भी रिजल्ट आ सकता है। लेकिन जो cut off है वो थोड़ा सा अंतर cut off में दिखाई दे रहा है। आपने सीपीओ का रिजल्ट देखा होगा, और रिजल्ट की बात नहीं, मैं स्कोर कार्ड की बात करूंगा कि आपने सीपीओ का स्कोर कार्ड देखा होगा। अगर आपने देखा होगा तो आपको पता चल गया होगा कि नॉर्मलाइजेशन में कितना जो है इंक्रीमेंट वहां पर मिला है, नॉर्मलाइजेशन में कितने मार्क्स इंक्रीज हुए हैं। मैंने खुद ने एग्ज़ाम दिया था जिसमें मेरे रो स्कोर में भी चार, चार नंबर बढ़े हैं, लगभग चार नंबर के आसपास। क्वेश्चन गलत होगा उसमें शिफ्ट में, मैंने तो चेक नहीं किया था, ठीक है। तो चार तो मेरे रो स्कोर बढ़े हैं, बाकी नॉर्मलाइजेशन में भी पाँच से छः नंबर मुझे मिले हैं, यानी कुल मिलाकर के आठ से नौ नंबर तक मेरे बढ़ चुके हैं आंसर की से अब जो फाइनल मार्क्स शो किए हैं उसमें, ठीक है। तो आप खुद देख सकते हो, और ऐसे ही तमाम स्कोर कार्ड आप देखोगे ना यूट्यूब पर तो आपको पता चल जाएगा कि कितने नंबर तक बढ़ रहे हैं। तो जो बे-, जो मेन जो, अ, कारण है cut off बढ़ने का वो है नॉर्मलाइजेशन। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ें होने वाली है। मैंने नॉर्मलाइजेशन के केवल पाँच नंबर ऐड किए थे जब मैंने cut off बताई थी। cut off मैंने आपको बताई थी जनरल की 120 के आसपास बताई थी और ओबीसी की 115 के आसपास, वहीं पर, अ, ईडब्ल्यूएस की 113 के आसपास, एससी 105 और एसटी 90 के आसपास मैंने cut off बताई थी। लेकिन अब जो है cut off थोड़ी सी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और ये बढ़ेगी ही, ज़्यादा नहीं। अब जो है जनरल की 125 के आसपास cut off जाएगी, क्योंकि मैं, अ, एवरेज जो है 10 मार्क्स बढ़ा करके चल रहा हूं नॉर्मलाइजेशन की, ठीक है ना। तो इतने पर cut off जाएगी, 125 के आसपास cut off जाने वाली है और पाँच पाँच नंबर आप सभी में बढ़ा लीजिए, 125 के आसपास जनरल और ओबीसी की जो है 120 के आसपास जाने की संभावना है। वहीं पर ईडब्ल्यूएस की बात करें तो लगभग 117-18 और एससी में भी 110 के आसपास, 110 से ज़्यादा नहीं जाएगी, कम ही रहने वाली है एससी कैटेगरी में। एसटी की वही 90 के आसपास cut off जाएगी, एसटी में ज़्यादा नहीं बढ़, बढ़ने के चांस है, ठीक है। तो ये cut off जो है इतनी अभी आप देख लेना, आप मिला लेना जब आपका रिजल्ट आएगा। आजकल में रिजल्ट आने वाला है, आपको पता चल जाएगा कि जो मैं बात बोल रहा हूँ बिल्कुल सही बात थी, ठीक है। तो cut off जो है बढ़ने वाली है और बहुत ज़्यादा नहीं, बस जो मैंने बताया इसी के आसपास cut off रहने वाली है।
तो आपको टेंशन नहीं लेनी, क्योंकि आपके भी तो नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ेंगे। ऐसा तो नहीं है कि एक ही बंदे के बढ़ेंगे दूसरे के नहीं बढ़ेंगे, लगभग लगभग थोड़े बहुत सभी के बढ़ते हैं, ठीक है। तो आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है कि मेरा तो कम स्कोर है, ठीक है। लगभग लगभग सभी के नंबर जो है बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं नॉर्मलाइजेशन में। तो इतनी ही अपडेट देनी थी, रिजल्ट आ जाएगा बहुत जल्द, आपको बिल्कुल भी जो है टेंशन नहीं लेनी है, ज़्यादा रिजल्ट के बारे में मत सोचो, आ जाएगा जब आएगा, ठीक है। तो आपको बस आगे की तैयारी करते रहनी है। और 2023 का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए मैंने इंग्लिश की बहुत अच्छी स्ट्रेटजी की वीडियो प्रोवाइड की है, और अगली वीडियो में यानी आज या फिर कल मैं आपको एक प्रॉपर टाइम टेबल बना करके दूंगा कि आपको ये चीज़ें इस टाइम करनी है, इतने घंटे इस टाइम को देने हैं, यहाँ से ये चीज़ें करनी है। तो इस तरीके से मैं आपको प्रॉपर एक टाइम टेबल बना करके दूंगा, क्योंकि कमेंट्स थे टाइम टेबल के बारे में भी, तो वो चीज़ हम करेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.